नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे। आज मैं आप लोगों के साथ साझा करूंगी बैगन और आलू की स्वादिष्ट सब्जी recipe. तो एक बार मेरे तरीके से बैगन की सब्जी बनाइए, जो बहुत ही आसानी के साथ झटपट बन जाने वाली यह recipe है और सब लोग बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। आलू और बैगन की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आलू और बैगन को इस तरह से काट लिया है, इसे अच्छे से धुलकर साफ भी कर लिया है। अब गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ाएंगे, तेल डालेंगे। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है, आप चाहें तो कोई सा भी रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब पंचफोरन से तड़का लगाएंगे। बैगन और आलू की सब्ज़ी में पंचफोरन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें डालेंगे बड़ी। बड़ी को हमारे यहाँ कोहड़ौरी भी बोलते हैं। अब डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा मिर्च, लहसुन और प्याज डालेंगे। इनको सुनहरा होने तक भून लेंगे। इस तरह से बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो यह जल जाएगा। यदि यह recipe पसंद आए तो हमारे चैनल को like, share और subscribe करना न भूलें। अब इसी स्टेज पर काट डालेंगे कटा हुआ बैगन और आलू और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए सुनहरा होने तक भून लेंगे। इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से जल जल जाएगा। ये देखिए, आलू और बैगन का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। इसको पौने की सहायता से चलाएंगे और अब इसमें डालेंगे कुछ मसाला, जिसमें लिया है हल्दी पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर के साथ स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा से पानी डालेंगे। सबको साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे पौने की सहायता से और इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। एक बार इस तरह के से आलू और बैगन की सब्ज़ी बनाइए, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होएगी। ये देखिए, मसाला बैगन और आलू के साथ अच्छे से पक गया है। अब इसी स्टेज पर डालेंगे पानी। यहाँ पर मैंने एक बड़ा गिलास का पानी डाला है। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कर सकते हैं। बैगन की सब्ज़ी थोड़ा सूखी ही अच्छी लगती है, इसलिए यहाँ पर मैंने कम पानी का यूज किया है। ये देखिए, ये पकना शुरू हो गया है। अब इसी स्टेज पर डाल लेंगे टमाटर। यहाँ पर मैंने टमाटर को अच्छे से धुलकर बारीक बारीक काट के रखा हुआ था। टमाटर को डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढककर पका लेंगे जब तक सब्ज़ी अच्छे से पक न जाए। ये देखिए, सब्ज़ी अब सेवेंटी से एट्टी परसेंट कुक हो चुका है। इसको एक बार फिर से चलाएंगे और ढककर थोड़ी देर और पका लेंगे। ये देखिए, सब्ज़ी अब पककर तैयार हो गई है। सब्ज़ी अब अच्छे से कुक हो गई है। अब गैस को बंद करेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ, दाल चावल के साथ, किसी के भी साथ सर्व करिए, सबके साथ अच्छा लगता है।